हेलो एव्रिवान आज के अपसोड में एक पर फिर से आपको स्वागत है तो शुरुआत करते हैं पिछले भ्यास प्रशन से सवाल था निमनलिकित में से कौन नागरलेंड का राज्य पक्षी है तो इसका सही जवाब था उप्षन डी ब्लिथ ट्रैगोपैन चलिए अब इसका फिशलेशन देखते हैं हाली में भारत के प्रधानमद्री ने नागलेंड के लोगों को उनके एक सटवे राज्य तिवस परशुप कामना दी है आपको बता दें कि नागलेंड भारत का एक उत्तर पूर्वी राज्य है इसके राज्थानी कोहिमा है जिबकि दीमापूर राज्य का सबसे बड़ानगर है नागलेंड की सीमा उत्तर में अरुनाचल प्रदेश से पश्चिम में असम से, दक्षिन में मणिपूर से और पूर में म्यानमार बर्मा से मिलती है वर्श 1963 में ये भारत संग का सोलवा राज्य बना था नागलेंड राज्य दिवस राज्य में हॉन्बिल उत्सव की शुरुवात का भी प्रतीक है ब्लिट्ट्रेगोपेन इस राज्य का राज्य पक्षी है इसलिए विकल्पटी सही है चलिए अब आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं हाली में चर्चित अभ्यास मिलन के पहले संसकरण में कौन सा देश इसका भागिदार नहीं था इंडोनेशिया, सिंगोपूर, आस्ट्रेलिया या फिर थाइलेंड तो इसका सही उत्तर है ऑप्षन सी ऑस्ट्रेलिया हाली में भारते नौसेना ने जानकारी दी है कि वोगले साल की शुरुवात में अपने सबसे बड़े बहुपक्षे अभ्यास मिलन की मेजबानी करने की तयारी कर रही है अभ्यास मिलन एक दिवार्शिक बहुपक्षे नौसेनिक अभ्यास है इसकी शुरुवात वर्ष 1995 में चार देशों इंडोनेशिया, सिंगपूर, श्रिलंका और थाइलन की भागिदारी से हुई थी जबके आस्ट्रेलिया इसके प्रथम संसकरण में शामिल नहीं था मिलन के पिछले संसकरण जो विछाखा पतनम के तट पर आयज़ित किया गया था में 40 से अधिक देशों ने भाग लिया था तो इसलिए विकल्पसी सही उत्तर है चलिए अगला सवाल हाली में समचारों में आये एंथ्रोबोर्ट शब्द के संबंद में निमनिल्खित कतनों पर विचार कीजिए कथन एक इसका निर्माण मानव श्वासनली कोशिकाओं से किया गया है और कथन दो ये किसी प्रयोक्षाला सेटिंग की आवशक्ता के बिना नियूरॉंस को ठीक करने में सक्षम है आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कतन सही है तो इसका सही आंसर है हाली में एंथ्रोबोर्ट शब्द खबरों में देखा गया दरहसल शोदकरताओं द्वारा मानव कोशिकाओं का उप्योग करके बनाए गए लगू रोबोट्स को एंथ्रोबोट्स नाम दिया गया है एंथ्रोबोट्स मानव श्वासनली कोशिकाओं का उप्योग करके बनाए गए है इसलिए कतन एक सही है ये स्वा संयोजन की क्षमता वाले बायो रोबोट हैं इसमें प्रयोक्षाला सेटिंग के भीतर नियूरॉंस को ठीक करने के साथ साथ गती करने की क्षमता होती है इसलिए कथन 2 सही नहीं है तो इस प्रकार विकल पे सही उत्तर है चलिए अगला प्रशन अंतराष्ट्रे समुद्री संगठन के संबन में निमनलखित कथनों पर विचाथ कीजिए कथन 1 कि 1940 में संग्तराष्ट की एक विशेश एजंसी बन गया और कथन 2 इसका मुख्याले नियू यूउक में स्थित है आपको बताना है कि इन्वेसी कौन साया कौन से कथन सही है सही है केवल एक केवल दो एक और दो दोनों या फिर ना तो एक और नहीं दो तो सही जवाब है option D ना तो एक और नहीं दो हाली में भारत अंतराष्ट्रे समुदरी संगठन यानि IMO के लिए फिर से चुना गया है आपको बता दें कि अंतराष्ट्रे समुदरी संगठन यानि IMO सैंक तराष्ट्रे संग के एक विशिष्ट एजंसी है जो जलियानों के यातायत को नियंतरत कर निकले अधिकरित है ये 1948 में अंतरसरकारी समुद्री सलाहकार संगठन यानी I.M.C.O की रूप में स्थापित किया गया था 1969 में इसे सैंकतराष्ट के क्विशिश एजनसी बनाया गया और फिर 1982 में इसका नाम बदल कर अंतरस्ट्रे समुद्री संगठन कर दिया गया इसलिए कथन एक सही नहीं है इसका मुख्याले लंदन में है इसलिए कथन दू भी सही नहीं है इस प्रकार विकल्पडी सही उत्तर हो जाता है चलिए अगला सवाल देखते हैं जॉन मार्शल, दैराम सहनी, आरडी बनर जी या फिर करनल मेके तो सही आंसर है आप्शन सी आरडी बनर जी हाली में पाकिस्तान में मुख्योद्रो स्थल पर एक बौद मंदर के अवशेशों के भीतर 2000 साल पुराने तांबे के सिक्कों का भंडार खोजा गया आपको बता दें कि मोहन जोद्रो एक प्राचीन संदू घाटी संभिता का एक स्थल है ये स्थल संदू नदी के तटपस्तित है और 26 से 1900 इसापूर के बीच फ़ला फूला था मोहन जोद्रो नाम का अर्थ मृतकों का तीला माना जाता है इसस्थल के पुरातात्विक महत को पहली बार हडपा की खोज के एक साल बाद 1922 में पहचाना गया था बाद की खुदाई से पता चला कि टीलो में उस जगह के अवशेश हैं जो कभी सिंदू सभिता का सबसे बड़ा शहर था इसकी खोज 1922 में भारते पुरातातु सर्वेक्षन के एक अधिकारी आड़ी पनरजी ने की थी इसलिए विकल्ट सी सही आंसर है चलिए आगे बढ़ते हैं कोडिक्स एलिमेंटेरियस कमिशन यानी CAC के सम्बंध में निमनलिखित कत्रों पर विचार कीजे पहला कथन इसे विशुस स्वास्ते संगठन और खादे एवं करशी संगठन द्वारा बनाया गया था और कथन दू इसकी बैठक हर साल जिनिवा में ही होती है आपको बताना है कि इनमेंसे कौन साया कौन से कथन सही है किवल एक किवल दो एक और दो दो या पर ना तो एक और ना ही दो तो उसका सही जवाब है उप्शने किवल एक हाली में कोडेक्स ऐलिमेंटेरिस कमिशन यानी सी एसी ने रोम इटली में आयुजित अपने 46 सत्र के दोरान बाजरा पर भारत के मानकों की प्रशन सकी है गौर तलब है कि CAC यानी कोडेक्स ऐलिमेंटेरिस कमिशन एक अंतराश्ट्रे खादे सुरक्षा और गुनवत्ता मानक निर्धारन निकाह है इसके 189 सद्द से देश है इसे माई 1963 में विश्व स्वास्ते संगठन और संगत्राश्ट के खादे और क्रिशी संगठन द्वारा बनाया गया था इसलिए कथनेक सही है इसकी बैठक वर्श में एक बार जिनिवा और रोम के बीच बारी-बारी से नियमत सत्रों में होती है इसलिए कथन्दू सही नहीं है इसलिए विकल्पे सही है नेक्स सवाल निमने लखित में से किसने शाक के बौध सोसाइटी की स्थापना की सी एन मुदालेर, ईवी रामस्वामी नायकर, बियार अमबेडकर या फिर आयोथी थास पंडितार तो सही जवाब है आयोथी थास पंडितार हाली में चिन्नई के गांधी मंडपम में दलित अधिकार और जाती विरोधी कारे करता आयोथी थास पंडितार की एक मूर्ती स्थापित की गई थी आपको वतादें कि आयोथी थास पंडितार एक प्रमुख जाती विरोधी कारे करता और सिद्ध चिकित सके चिकित सकते उनका जन 20 मई 1845 को मदरास प्रेसिडिंसी में हुआ था उन्होंने रेव, जौन, राथीना के साथ द्रवड, पांडिय, नामक एक पत्रका प्रकाशित की इसके अलावा रेटा मलाई, श्रनवासन के साथ मिलकर द्रवड महाजन सभागी स्थापना की इसी के साथ उन्होंने मदरास में शाक के बहुत सुसाइटी की भी इस्थापना की जिसे भारतिय बहुत संके नाम से भी जाना चाता है तो इसलिए विकल्बडी सही उत्तर है चलिए अगला प्रशन देखते हैं तो इसका सही उत्तर है उप्शन सी पश्चिम बंगाल इस रिजर्व के उत्री किनार पर सिंचुला पहाड़ी श्रंखला स्थित है और इसके उत्री सीमा भुटान की साथ लगती है जबकि पूर्वी सीमा असमराज्य को छूती है इसे इसका नाम बकसा किले से मिला है जो 866 मीटर की उचाए पर सिंचुला रेंज पर स्थित है रेड़क नदी और जहनती नदी बकसा के जंगल से होकर बहती है इस रिजर्व के जंगलों को मोटे तोर पर नम उश्नकटी बंधिया वन की रूप में वर्की कृत किया जा सकता है इसलिए विकल्पसी सही है अगला सवाल ये अफ्रीका और एश्या महादवीपो के बीच हिंद महा सागर का एक प्रवेश द्वार या विस्तार है ये विश्व का सबसे उत्री उश्नकटी बंधे समुद्रों होने के साथ दुनिया के सबसे गर्म समुद्रों में से एक है उपरित अनुच्छेत कि समुद्री या सागर की सही वियाख्या करता है अदन की खाड़ी, काला सागर, लाल सागर या फिर भूमद्धे सागर तो जवाब है उप्शन C लाल सागर हाली में लाल सागर में एक अमेरिकी उद्वोत और कई वाने जिक जहाजों पर हमला किया गया जिससे मध्य पूर्व में समुद्री तनाव की स्थती बन गई है आपको बता दें कि लाल सागर अफरीका और एश्या महाद्वीपो के बीच हिंद महा सागर का एक प्रवेश द्वार या विस्तार है ये विश्व का सबसे उत्री उश्रकटी मंधे समुद्रों होने के साथ दुनिया के सबसे गर्म समुद्रों में से एक है मिस्र, साओधियरब, यमन, सुडान, एरिट्रिया और जिबूती की सीमा इस सागर से लगती है इसलिए विगल्पसी सही है चले नेक्स सवाल हाली में समचारों में देखा गया प्रोजेक्ट कोई पर किसकी एक पहल है माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन, स्पेस एक्स या पर नासा तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अमेजन हाली में अमेरिकी बहुराश्टर प्रोध्योगी की कमपनी अमेजन ने अपने प्रोजेक्ट कोई पर के लिए अमेरिकी अंतरक्ष कमपनी स्पेस एक साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये है आपको बता दे कि प्रोजेक्ट कोई पर लो आर्थ और्बिट में 3236 उपकराओं का नेटवर्ग बनाने के लिए अमेजन कमपनी की एक पहल है इसका उदेशे दुनिया में कहीं भी हाई स्पीड इंटरनेट एकसेस प्रदान करना है साथ ही इसका लक्ष दुनिया भर में इंटरनेट की पहुँच से वंचित समुदायों तक तेज किफायती ब्रोडबेंट पहुचाना है इसलिए विकल्प भी सही है चलिए अब नोट कर लिजा आज का भ्यास प्रशन डॉक्टर भीम राव अंबेडिकर के संदर्व में निमनलिकित कथनों पर विचार कीजे पहला कथन है उन्होंने दलित वर्गों के हितों की रक्षा हेतु इंडिपेंडनेट लेबर पार्टी का गठन किया दूसरा कथन 1947 में वो स्वतंत्र भारत के पहले मंत्री मंदल में कानून मंत्री बने और तीसरा कथन मार्च 1927 में उन्होंने महाड सत्यागरह का नेतरत्व किया आपको बताना है कि इनमें से कितने कथन सही है तो वियर्स आज के एपिसोड में इतने ही लेकिन जाने से पहले कॉमेंट सेक्शन में इस तवाल के जवाब देना मत भूलिएगा तो मुलाकात होगी अगले कारेक्रम में तक तक के लिए जैहिंद